नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, कार्तिक पूर्णिमा कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष को मनाया जाता है। ऐसे में साल 2022 में नवंबर के दिन कार्तिक पूर्णिमा कब है और इसमें आपको शुभ मुहूर्त कब है, कार्तिक पूर्णिमा में कौन से ऐसे कार्य को करने से आपको धन दौलत की प्राप्ति होंगे, भगवान शिव जी की कृपा प्राप्त होंगे और कार्तिक पूर्णिमा में किस प्रकार से आप स्नान दान कर सकते हैं, कार्तिक पूर्णिमा का महत्व क्या है और शुभ मुहूर्त के बारे में आपको इस वीडियो में बताएंगे और कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो कि आपको नहीं करनी चाहिए और कार्तिक स्नान के बाद गंगा स्नान आप किस प्रकार से कर सकते हैं, पूजन विधि क्या रहेगी, इन सभी के बारे में आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। और भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की पूजा किस प्रकार से कर सकते हैं और किस प्रकार से उनको प्रसन्न करके जीवन में धन दौलत की प्राप्ति कर सकते हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि ऐसी ही नॉलेजफुल जानकारी आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, कार्तिक पूर्णिमा कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष को मनाया जाता है और यह दिन विशेष ही महत्व होता है क्योंकि माना जाता है कि इसी दिन भगवान विष्णु जी ने त्रिपुरा नामक त्रिपुरासुर नाम के राक्षस का वध किया था और उसका संहार किया था। यही कारण है कि इस दिन को त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है। मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु के मत्स्यावतार का जन्म हुआ था और इस दिन गंगा का स्नान करना चाहिए। पूरे वर्ष गंगा स्नान का फल प्राप्त होता है। आमतौर पर इस दिन गंगा स्नान के बाद दीप दान किया जाता है और इस दीप दान को 10 युगों के समान माना जाता है। कार्तिक पूर्णिमा को देव दिवाली के नाम से भी जाना जाता है। ऐसे में अब की बार का देव, अब की बार का ये कार्तिक पूर्णिमा बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा क्योंकि इसी दिन चंद्र ग्रहण लग रहा है। ऐसे में आपको बता दें शुभ मुहूर्त के बारे में तो मित्रों, उदया तिथि के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा 8 अक्टूबर को मनाई जाएगी। कार्तिक पूर्णिमा की तिथि की शुरुआत 7 नवंबर की शाम को चार बजकर पंद्रह मिनट से हो रही है, जिसका समापन 8 नवंबर के शाम चार बजकर इकतीस मिनट पर होगा। कार्तिक पूर्णिमा का विशेष महत्व है और माना जाता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन जो भक्त पूरी श्रद्धा भाव से पूजा करते हैं उन्हें अपनी सभी समस्याओं से राहत मिलती है। यहाँ तक कि जन्म कुंडली में मौजूद दोषों से भी इस दिन पूजा करके दूर किया जा सकता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन गंगा स्नान और अन्य पवित्र नदियों में नदियों में स्नान करना शुभ माना जाता है। कार्तिक स्नान करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है।
यह दिन आपको बता दें कि आपको विशेष गंगा स्नान करने की जरूरत होती है। आपको बता दें, कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप पूरे घर की साफ सफाई करें, घर को गंदा न करें। कार्तिक पूर्णिमा के दिन अपने घर को पुष्पमाला से सजाएं, घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक चिन्ह बनाएं। इस दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की पूजा करें। इस दिन विशेष चावल, चीनी और दूध का दान करें। थोड़ी मात्रा में चावल, चीनी और दूध को नदी में बहाने से भी बहुत ही शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन चंद्र का यानी कि चांद जी का दर्शन करना चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा के दिन दीप का दान करें। कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर में दीपक जलाएं, जिससे घर की सभी परेशानियां दूर होती हैं। ऐसे में आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो।